भाजपा के एमएलए विरुपक्षप्पा, जो चन्नगिरी दावनगिरी से भाजपा के एमएलए हैं और बोर्ड के चेयरमैन हैं, उनके दफ्तर में उनके बेटे द्वारा 40 लाख रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों पकड़े गए। 81 लाख रुपए की रिश्वत की तथाकथित तौर से मांग की गई थी और अब 6 करोड़ रुपया नोटों की गड्डियां जिस प्रकार से उनके घर से मिली हैं, भाजपा के एमएलए, उनके बोर्ड के चेयरमैन गायब हैं, वो भगोड़े हो गए हैं। मुख्यमंत्री कहीं भाग गए हैं या चुप बैठे हैं। जो इंडस्ट्री मिनिस्टर हैं निरानी, वो दरवाजे के पीछे छुपे बैठे हैं और पूरे karnataka को लूटा जा रहा है। 40% कमीशन सरकार का ये कुकृत्य, ये घिनौना चेहरा एक बार फिर सामने आया है। सच्चाई ये है कि भाजपा ने karnataka को भ्रष्टाचार की दलदल में धकेल दिया है। समय आ गया है कि न केवल इस एमएलए को गिरफ्तार किया जाए, न केवल इंडस्ट्री मिनिस्टर निरानी को बर्खास्त किया जाए, बल्कि बसवराज बोम्मई खुद मुख्यमंत्री हैं, वो ये बताएं कि कितना पैसा ऊपर तक पहुंच रहा था और भ्रष्टाचार के खेल में, घालमेल में कौन कौन शामिल है। जितना जल्दी इनको बर्खास्त किया जाए, जितना जल्दी मुख्यमंत्री का इस्तीफा हो, जितना जल्दी इंडस्ट्री मिनिस्टर का इस्तीफा हो, जितना जल्दी एमएलए गिरफ्तार हो, उतना ही जल्दी इनके पाप की पर्दे उघड़ जाएंगी। हम मांग करते हैं, हम karnataka के लोगों से कहते हैं कि इस भ्रष्टाचारी भाजपा सरकार की विदाई का समय आ गया है और फौरन 10 दिन के अंदर karnataka के मुख्य न्यायाधीश की देखरेख के अंदर वो खुद जांच करें ताकि दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाए। karnataka के लोग भारतीय जनता पार्टी को इस नंगे भ्रष्टाचार के लिए कभी माफ नहीं करेंगे।